Please subscribe our channel to get regular update of more informative videos. If you feel that the information is helpful, then like and share the video.
Zebra longwing यह प्रजाति दक्षिण और मध्य अमेरिका और उत्तर में दक्षिणी टेक्सास और प्रायद्वीपीय फ्लोरिडा तक वितरित है। गर्म महीनों में उत्तर से अन्य अमेरिकी राज्यों की ओर पलायन होता है। कैटरपिलर काले धब्बों के साथ सफ़ेद होते हैं और उनके शरीर पर कई काले कांटे होते हैं। वयस्क तितलियाँ लंबे पंखों वाली मध्यम आकार की मोनोमोर्फिक होती हैं। पृष्ठीय भाग पर पंख संकीर्ण सफ़ेद और पीली धारियों के साथ काले होते हैं, उदर पक्ष पर समान पैटर्न के साथ, लेकिन हल्के और लाल धब्बों के साथ। पंखों का फैलाव बहत्तर से 100 मिलीमीटर तक होता है, जो तितलियाँ पराग पर भोजन करती हैं। वे शिकारियों के लिए अधिक अरुचिकर होती हैं। वयस्क तितलियाँ पराग के साथ साथ अमृत को भी खाने में असामान्य होती हैं। पराग उन्हें साइनोजेनिक ग्लाइकोसाइड्स को संश्लेषित करने में सक्षम बनाता है, जो उनके शरीर को संभावित शिकारियों के लिए विषाक्त बना देता है। तितलियों के बीच वयस्क असामान्य होते हैं, क्योंकि वे पराग खाने के साथ साथ अमृत भी पीते हैं। यह क्षमता उनकी लंबी उम्र में योगदान देती है। वे जंगल में वयस्कों के रूप में तीन महीने तक और प्रयोगशाला में चार से पाँच महीने तक जीवित रह सकते हैं। वयस्क तितलियाँ पराग पौधों के संग्रह के आधार पर अपना घरेलू क्षेत्र चुनती है। अंतर्ग्रहण के तुरंत बाद पाचन होता है, जब पराग लार के संपर्क में आता है और अमीनो एसिड घुल जाते हैं। इष्टतम अमीनो एसिड का सेवन प्रचुर लार उत्पादन और कोमल और धीमी गति से चबाने के माध्यम से होता है। रात के दौरान तितलियाँ पराग को पचाती हैं क्योंकि आराम या सोते समय इष्टतम पोषण संसाधन प्राप्त होते हैं। पराग आहार का संबंध उच्च समग्र फिटनेस से है। जो व्यक्ति पराग पर भोजन करते हैं, वे उन लोगों की तुलना में अधिक समय तक जीवित रहते हैं जो केवल अमृत या चीनी पानी पर भोजन करते हैं। मादाएँ नर की तुलना में अधिक पराग ले जाती हैं क्योंकि अंडे के उत्पादन के लिए पराग से अमीनो एसिड जैसे पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। लॉन्गविंग या हेलिकोनियन तितलियों की एक असामान्य विशेषता यह है कि वयस्क अपेक्षाकृत लंबे समय तक जीवित रहते हैं। अधिकांश अन्य तितलियाँ केवल कुछ सप्ताह ही जीवित रहती हैं, लेकिन हेलिकोनियन कई महीनों तक जीवित रहती हैं और अंडे देती रहती हैं।